दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि एप्सन 31-54 प्रिंटर को आप अपने आप से ही इस्टाल कैसे कर सकते हैं कस्टमर केर पर फोन करके बुलाने की जुरूत नहीं पड़ेगी मैंने ये प्रिंटर खुद से ही इस्टाल किया था तो जो जो प्रोसेस मैंने किया था वही चीज मैं आपको बताऊंगा और ये बिल्कुल ही आसान है और आप बढ़ी आसानी से इसको कर लेंगे तो सबसे पहले आपको इसमें इंक डालना है तो आप यहां पर देखेंगे इंक टैंक उसके उपर ये बॉक्स बना हुआ तो इसको ओपन कर लेंगे और यहां पर देखेंगे तो यहां पर ब्लैक येलो और मैजेंडा यह सब कलर यहां पर लिखे हुए है तो ध्यान रहे आपको कि जो कलर जिसके सामने है आपको उसी में वो कलर डालना है तो इस तरह से बोटल को ओपेन करेंगे इसका डखकन और इसमें लगा देंगे और बड़ ही आसानी से इसमें इंक भरना शुरू हो जाएगा और यहां से आप देख पाएंगे कि कितना इंक भरा है चारों इंक डाल लेने के बाद आपको इसको अच्छे से बंद कर देना है फिर उसके बाद आपको प्रिंटर का पाउर बटन अन करना है अन करने के बाद आप यहां पर देखेंगे एक रेड कलर की लाइट यहां पर ब्लिंक होगी और इसके बगल में एक बटन है इस बटन को आपको लगबग 4 से 5 सेकंड तक दबाय रखना है उसके बाद आप इसको छोड़ देंगे तो printer आटोमेटिकली इस्टालेशन स्टार्ट कर लेगा और लगबग 7 से 8 मिनिट का समय लगेगा पूरा इस्टालेशन कंप्रीट होने में इस्टालेशन जब स्टार्ट हो जाएगा तो इसमें तरह तरह की आवाजे भी होंगी खटर पटर और अजीब जीब से आवाजे करेगा printer मगर आपको डरना नहीं है कि ऐसा कुछ नहीं होगा कि printer खराब हो जाएगा प्रिंटर ऐसी आवाज करता ही है इस्टाल जब होता है तब और इस बीच आपको कुछ भी नहीं करना है कोई भी बटन आपको नहीं दबाना है और जब 7-8 मिनिट हो जाएगा printer अपना इस्टालेशन कंप्लीट कर लेगा तो आटोमेटिक यह लाइट यहां से बिलिंक होना बंद हो जाएगी और printer बिल्कुल शांत हो जाएगा कोई भी आवाज नहीं करेगा तो इसका मतलब आप समझ जाएगा कि आपका printer अब रेडी है यूज करने के लिए उसके बाद आप इसकी software CD भी अपने PC में लगा के इसको आप अपने PC से connect कर सकते हैं बिल्कुल मिला के पूरा प्रोसेस बहुत ही आसान है अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में